Hello friends, welcome to Success Dreamers The Avengers. I hope all of you will be all right. और आज का ये जो वीडियो है ये मैंने आपको Chegg के कंसर्न में एक छोटी सी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करने के लिए बनाया है, स्पेशली उन लोगों के लिए जिन्होंने हाल ही में as Q and A expert काम करना स्टार्ट करा है। That means जो अभी नए नए क्यू एंड ए एक्सपर्ट बने हैं और जिनको प्रिविलेजेस अभी मिले हैं। और अगर आपका जो मेल है वो अब तक नहीं आया है तो आप चिंता मत कीजिए, आपको आपके आईडी और पासवर्ड का मेल जल्दी ही आ जाएगा, टेंशन लेने की कोई बात नहीं है। तो चलिए अब हम बात करते हैं उन लोगों की जिन्होंने अभी-अभी अपना क्यू एंड ए एक्सपर्ट के तौर पे काम करना स्टार्ट करा है। तो उनके सामने एक छोटी सी प्रॉब्लम आ रही है, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। जैसे ही वो साइन इन करते हैं और आंसर देना स्टार्ट करते हैं, उनके सामने एक मैसेज आ जाता है कि भाई हमारे पास अभी क्वेश्चंस का फ्लो नहीं है। तो परेशान हो जाते हैं कि भाई क्वेश्चंस क्यों नहीं आ रहे। मेरे को बहुत सारे लोगों ने कमेंट करा है, बहुत सारे लोगों ने मैसेज करा है कि सर हमारे साथ ये प्रॉब्लम आ रही है, ऐसा क्यों हो रहा है। तो देखिए, मैं आपको बता देना चाहता हूं कि ये प्रॉब्लम आपके साथ नहीं आ रही, ये प्रॉब्लम सबके साथ ही आ रही है। अब मैं आपको बताता हूं कि ऐसा क्यों हो रहा है। तो बेसिकली इसके दोस्तों तीन रीजन है। सबसे पहला रीजन जो है वो है डिमांड एंड सप्लाई का। देखिए इस समय पे क्या है कि आपके जैसे बहुत सारे लोगों को Q and A expert privileges मिले हैं। तो यहाँ पर क्या है कि क्वेश्चंस का फ्लो तो उतना ही है, लेकिन काम करने वाले जो लोग हैं, आंसर देने वाले जो एक्सपर्ट्स हैं, उनकी क्वांटिटी बहुत बढ़ गई है। इस वजह से क्वेश्चंस हर किसी के हिस्से में थोड़े से कम आ रहे हैं। तो पहला रीजन तो दोस्तों ये है कि भाई एक्सपर्ट्स अगर ज्यादा हो जाएंगे, जो आंसर देने वालों की सप्लाई ज्यादा हो जाएगी, तो भाई यहाँ पर क्वेश्चंस जो है अपने आप थोड़े से कम हो जाएंगे। पहला रीजन तो ये है। दूसरा रीजन क्या है दोस्तों कि आप आंसर देने की टाइमिंग क्या चूज कर रहे हैं। यहाँ पे मैं आपको एक छोटी सी एडवाइस देना चाहता हूं कि जब आप काम करते हैं तो आप ड्यूरिंग डे आवर्स, मतलब सुबेरे आंसर देने की बजाय रात का टाइम चूज कीजिए। अगर आप रात को 10 बजे के बाद या 11 बजे के बाद साइन इन करते हैं और आंसर देने स्टार्ट करते हैं तो उस समय आपको क्वेश्चंस का फ्लो ज्यादा मिलेगा। इसके पीछे रीजन क्या है, चलिए मैं आपको ये भी बता देता हूं। हम जो भी आंसर देते हैं बेसिकली वो यूएस के स्टूडेंट्स का देते हैं। अब यहां पर अगर आप सुबेरे आंसर देना स्टार्ट करेंगे, बेसिकली मान लीजिए 3 बजे दोपहर के या 2 बजे, उस समय वहां रात के 2 या 3 बज रहे होंगे, तो उस समय तो कोई क्वेश्चन पोस्ट नहीं करता होगा। तो आप अगर रात को साइन इन करते हैं तो आपके लिए बढ़िया रहेगा, क्योंकि जब हमारे यहाँ पे रात होती है then वहां पर जो है सुबह 11-12 बजे होते हैं, तो उस समय आपको क्वेश्चंस का फ्लो ज्यादा मिलेगा, क्योंकि डे टाइम पे वहां पे लोग क्वेश्चंस पोस्ट कर रहे होते हैं। तो रात को आप जो है साइन इन कीजिए, और रात को अगर आप साइन इन करके क्वेश्चंस के आंसर देते हैं तो प्रोबेबली चांसेस ज्यादा हैं आपको ज्यादा आंसर्स मिलने वाले हैं। ये हो गया दोस्तों आपका दूसरा रीजन।
अब हम बात करते हैं आपके तीसरे रीजंस की कि तीसरा कारण क्या है जिसकी वजह से आपके पास क्वेश्चंस का फ्लो कम आ रहा है। अब यहाँ पर जैसा कि आप देख रहे हैं कि पेंडेमिक की सिचुएशन यहाँ पर चल रही है, सेम सिचुएशन आपको पता है कि अमेरिका में भी चल रही है, यूएस में भी चल रही है, एंड इन यूएस वहां पे सिचुएशन ज्यादा है। तो जैसे यहाँ पे अभी स्कूल्स कॉलेजेस वगैरह जो हैं वो शट डाउन पे हैं, वैसे ही सेम चीज वहां पर है। तो वहां पे भी अभी एकेडमिक प्रोसेस जो है, एकेडमिक कैलेंडर इतना ज्यादा फ्लो में नहीं है। तो जैसे ही वहां पे चीजें फ्लो में आती है, जैसे ही वहां पे आपका जो है एजुकेशन इंस्टीट्यूट और जो बाकी चीजें हैं वो खुल जाते हैं और बच्चे ज्यादा से ज्यादा स्टडी करना स्टार्ट करते हैं, तो यहाँ पे आपके पास भी फ्लो बढ़ जाएगा। इसके पीछे रीजन क्या है, अभी मैंने कुछ टाइम पहले जब मार्च के महीने में और फरवरी के महीने में और अप्रैल के महीने में, दैट मीन्स ये तीन महीने में जब मैं काम कर रहा था तो मेरे पास देख रहा था कि डेली के क्वेश्चन साढ़े चार, पांच, पांच हजार क्वेश्चन आ रहे थे, क्योंकि उस समय पे वहां पे एग्जाम चलते हैं तो क्वेश्चंस का फ्लो बहुत ज्यादा रहता है और, और क्वेश्चन इजी भी आ जाते हैं। इस समय पे प्रॉब्लम ये आएगी आपके पास कि क्वेश्चन का फ्लो थोड़ा कम रहेगा और साथ साथ लेवल ऑफ क्वेश्चन भी डिफिकल्ट रहेगा। तो यहाँ पे मैंने आपको दो चीजें बताई कि आप भाई रात को साइन इन कीजिए, ज्यादा बढ़िया रहेगा, और अगर आपके पास क्वेश्चंस नहीं आ रहे हैं तो प्रॉब्लम नहीं है, पांच दस मिनट का वेट लेके दोबारा से साइन इन कर दीजिए, आपके पास क्वेश्चंस में भी आ जाएं। तो एकदम नेचुरल सी प्रॉब्लम है, जेन्युइन सी प्रॉब्लम है, सबके साथ हो रही है, आपको टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है। अगर आपका फिर भी कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स का यूज कीजिए, इंस्टा पे डीएम कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबा देना।